और एक बड़ी ख़बर इस वक्त आ रही है आपको उता देंए बड़ी ख़बर अविवी मिल रही है गोरखपुर में बूत संक्या 386 पर एडियम मशीन खराब हो गई है खुटभार प्रात्मिक विद्याले का ये पोलिंग भूत है मदान केंद्रे एडियम खराब हो गई है मतदाता इससे परिशान है मामला है भूत संक्या 386 पर एडियम खराब होने इस जाहर सी बात है परिशान होंगे 306 नंबर का बूत है जहां पर ये एडियम मशीन खराब हो गई है और उसके चलते खुटभार का प्रात्मिक विद्याले का मतदान केंद्रे हां लोग परिशान हुए मतदाता परिशान हुए और हमारे साथ लगातार हम एके मिश्रा जी बने हुए हिंदी खबर के राजनितिक सराकार आप स्टूडियो में मौझूद हैं तो एके मिश्रा जी ये मतदान पृतिशत की अगर हम बात करें अभी चर्चा आधी भी रह गई थी ये कि मतदाता अगर नहीं चाहेगा कि उससे बहुत बड़ा बदलाव यहां पर चाहिए है तो वो यहां निकल कर मतदान नहीं करेगा इसी लिए मत पृतिशत कम भी रह सकता है और कम रहने का मतलब क्या यहीं लगाया जाए नहीं देखिए अच्छे मैं आपको थोड़ा सा इंडेफ्ट डाइनामिक्स की मैं बात करो नॉर्मली ऐसी बाते नहीं होती है देखिए दो concept होते हैं दो terminology होती है एक होता है political cues और दूसरा होता है या candidate को लेके political triggers जो होते हैं वह इस चीज को develop करते हैं कि हाँ भाई आप घर से निकलो यानि आपके cues को action में बदलना लोग घर से निकले सरकों पर आए voting दे के दिन जो है जा करके वोट वहां पर दें अब देखिए अगर मुद्दे और साड़ी चीजे बहुत स्ट्रॉंग है तो जो psychology होती है voters की वह motivate होता है और बड़े जोर शोर से वह पूरे election प्रोसीजन में participate करता है और इसलिए देखिए 2014 का जैसे election था यूपी का election था वहां पर चाहे बदलाओ रहा हो चाहे development रहा हो चाहे fight against corruption रहा हो यह जो क्यूज थे इतने strong political trigger में बगल गए कि पूरी की पूरी public जो है change के लिए या अपनी चीजों को पूरा करने के लिए अपने उद्देशों को political तरीके से पूरा करने के लिए बहुत बड़ी संख्या में जो है जाकर कि उन्होंने वोट दिया इसी लिए आप देखें कि सतर परसंट पचातर परसंट असी पचासी परसंट तक जो है वोट वहां पे हुआ है अब देखिए यहां पे क्यों अगर वोट परसंटेस वोट से चला जाता है 50% 50-60 कुछ पी हो सकता है फिर तो क्योंकि जो 12 आप 107 उस percentage में किस तरह के मतढ़ाता ज्यादा रहे होँगे किस थे किस को वोट किया होगा इसके नतिजे कि unsere के मशनें आपको पताता हूं जब ढ़तिंग परसंट पर Representatives जाता है तो जादा तर जोelen core voter होते हैं यानि जो party के कार करता है party से tier one या tier two में जुड़े हुए हैं वो जाते हैं तो वहां पर आपका जो है vote percent 50-60% average जाता है लेकिन जब 70-80% जाता है तो voter का अगर आप classification करिए तो tier one में आते हैं जो party के direct member है tier two में वो आते हैं जो party के direct member के जो है किसी तरीके से friend है relative है जुड़े हुए हैं पार्टी के member भले नहों लेकिन party में उनकी आस्था बहुत जबर्जास होती है वो directly party और उसकी activity हों से जुड़े होते हैं tier three में वो voter आते हैं जो कि पूरे साल inactive रहेंगे पूरे time inactive रहेंगे लेकिन जब vote के time पे महौल बनता है तो वो जागते हैं और सोचते हैं कि हाँ भाई हमें अपना vote देना चाहिए और वो जाकर के vote दे आते हैं tier four में वो होते हैं जो totally नए introduce हुए रहते हैं या जो कभी जो कभी मतलब वोटिंग में interest नहीं रखते हैं कई बार जाते नहीं है वोट करने के लिए तो जब बहुत strong political cues and trigger होते हैं तो सारे tier one two three four के जो भी classification हमने आपको बताया है voter के सब जो है active हो जाते हैं और तभी ये वोट परसेंट आपका पचातर असी परसेंट पर जाता है तो अगर ये ट्रेडिशनल वोटिंग होगी पचास परसेंट 55 परसेंट 60 परसेंट का जाएगा तो यहां पर जो पार्टी के टायर वन और टायर टू के वोटर है major उनी के कारण यह होते हैं जो पचास परसेंट 55 परसेंट तक कवर कर लेते हैं तो इसमें रिजाइट भी ट्रेडिशनल जाएगा सर अब रिजल्ट ट्रेडिशन क्या होगा ट्रेडिशनल रिजल्ट ही होगा कि 2014 के पहले आप देखिए फूलपुर में क्या होता था समाजवादी पाल्टी जीती थी margin कितना होता था जो विट्ली करता था जो जीता था और जो second number पर आता था मुश्किल से 2-4% का वोट मार्जिन होता था गोरकपूर में आप देखेंगे तो यह मार्जिन बहुत जबर्जस रहा है उसका रीजन है गोरकपूर की situation आप analysis करिए गोरकपूर अगर आप जाईए और दूरदराज के इलाकों में जाईए तो योगी आदितिनाथ कोई काम हो यार ना हो लेकिन तब भी लोगों से मिलने जाते हैं दूरदराज के गाउं में लोगों से मिलना इन सब डे टू डे एक्टिविटी से एक political bonding डेवलप होती है आपके candidate party और आपके voters में public के बीच में लगातार 20 सालों से 25 सालों से वो ऐसा काम कर रहे है तब ही मैं बोलता पूलपूर में इस बार अगर बॉंडिंग इतनी जबर्जस रही होती तो उनका local leader होता कोई local leader है इन्हीं चुनाव से क्यों leader ले आए तो मौर्या जी के बात फूलपूर में BJP कोई local leader को पैदा कर ही नहीं पया इसका मतलब है कि bonding और hardcore जो ground level पर work होना चाहिए वो ही नहीं तो यह सारे ऐसे factors हैं जिसके basis पर मैं बोल रहा हूं कि यह यह चीज़े जो है फूलपूर के लिए BJP के लिए मुझे doubt लग रहा है traditional गया तो वही 2-4% का मार्जीन होगा सपा बसपा जीते ही ठीक हमारे संबाता लखनों से इस वक्त हमारे साथ सीधर जुड़ रहे हैं हम लालचन के बास चलेंगे लालचन क्या इस्थिती है इस वक्त overall voting percentage हम देखें आप लखनों में माहौल क्या देख पा रहे हैं उत्तरप्रदेश के अलग-अलग इलाकों से क्या खबर हैं गुरक अब देखने को मिला है जो होना चाहिए कहीं नहीं जो चुनाओ है उसको कहीं नहीं लोग जो है या तो संदे मानने है या चुट्टी का दिन इसलिए काफी संक्याम नहीं नहीं निकल लहें लेकिन जो चार घंटे का अब तक परसंटेज रहा है तो गोरखपुर का जो 16 द तर्फिमें दिखाई दे रहा है और जो साह होना चाहिए वह नहीं हो रहा है क्योंकि अगर देखा जा तो यह चुनाओ बहुत ही आहम माना जा रहा था परसंटेज जा रहा था क्योंकि लोगता सियम्योगी आधितनाथ में कहीं जन सभाएं की लोगों को लुभाने की कोश तो परसंटेज अब तक होना चाहिए अभी तक नहीं देखने को मिला है अक्सर इस तरह के परसंटेज क्या रुजहान बताते हैं याने कि जैसा कि मैं पूछ रहा था मिश्रा जी से जो वोटिंग परसंटेज जो भी रहेगा अगर जादा नहीं होता है क्योंकि अक्सर देखा ये गया है कि जब एंटी इंकमपेंजसी फैक्टर की हम बात करते हैं या बहुत जादा जनता अगर घर से नहीं निकलती मद्दान करने के लिए तो ये माना जाता है कि बदलाव का कोई मूड जनता का है नहीं लेकिन ये कैसे तैह हो कि बाकी के जो परसंटेज वोट का बारा पंदरा वीज जो भी प्रतिज़त होगा उसमें किस तरह की वोटर ने वोट जा दिया है यह वोटर है जो बदलाव चाहता है या यह वोटर है जो बदलाव नहीं चाहता है जिस तरीके से नहीं अगर बात करें तो जो परसंटेज अब तक आया है इसे फूल पुर का है वो बारत दसमलों 20% फिजदी मद्दान हुआ है और गोरफ पुर का जो है वो 16 दसमलों 80 फिजदी मद्दान हुआ है अगर टोटाल आग की बात करते तो 14 दसमलों भी 45 के आज पा दसमी चाहते हैं लेकिन उत्यक्त जो तरह जो बेत नहीं कवें चाहते हैं तो चाहिन फोन परोटे और बार्वार को जा वारे में कुछ किया हवा है क्योंकि हमने यह देखा कि बीजे पी गोरख गोरफर जो है वह रजटेशनल स्वीट बीजेपी zul begin и कौने बिर्कुल साफ है कि जिस तरीके से निए वहां पर मद्दान चल ला है बहुत ही धीमा चल लोग निकल ले रहे हैं तो कहीं न कहीं जो बदला नजरिया दिख रहा था वो ने दिख रहा है क्योंकि यह कहा जा रहा था कि परसेंटर अच्छा जाएगा जिस तरीके से जन सभाए हुई है और जहीं शिवात है कि इसको 2019 का जो चुना होना है उसको भी लेकर देखा जा रहा था लेकिन वह अभी तक वह समय करना नहीं बन पाए है जो बनने चाहिए थे क्योंकि जाहीं सभात है कि सब की नजर पूरे देश की नजर आज जो दो सभा लोग सबाए कि जो उप चुना हो रहे है को गोरपूर पूर कहीं न कहीं लोग कि सभी की नजर है कि यह चुनाओ 2019 के चुनाओ को देखा जा रहा था लेकिन अभी वह चीज नहीं निकल के आई है जो सभी करन बन रहे थे कि जो सपा बसपा का गट बंदन है बीजेपी का अभी बदलाओ जो होना चाहिए था वो भी देख परने को नहीं मिला है ठीक है लाल चन बने रही है हमारे साथ लोटिंगे हम आपके बास मिश्रा जी यह अभी जैसे हम बात कर रहे थे चर्चा हमारी हुई थी आपकी मेरी कि यह जैसे लाल चन नहीं बता है कि प्रतिश्ठा का सवाल होता तो नहीं क्या जो गुरकपुर का मकदाता है यूगी आदित नात के साथ हमेशा रहा है उनकी हर जीत में भागी दार रहा है वह इस कीज़ को एकटिश्ठा करेगा के साब यह तो आनके रणनीती है पृतिस्ठा का सवाल किनके लिए है सार् तो डिप्टि सीम जी के लिए है, योगी अधितनाथ और मौर्या जी के लिए ये प्रतिस्था का सवाल है, उसका रीजन है, क्योंकि भाई देखे, आपका एक साल हो गया, आप अगर हार गया, तो सीधे इमेज जो डेमेज होगी, वो इन दोनों लोगों की डेमेज होगी, हा विपक्ष की कोई भी सीट नहीं है, या हार गया, या गौर्मेंट नहीं है, तो थोड़ा सा एक जो यह है कि प्रचंड गर्मी के बाद, जेठ और इन सम महीने के बाद थोड़ा सा बूदा बारी हो जाती है, तो आदमी राहत की सांस लेता है, तो अगर वो इलेक्शन जीत गए, तो उनके अंदर एक खुशी की लाहर जो है, दोड़ जाती है, एक मुच्शन जाता है, तो आप लोगों का क्या विश्वास है, क्या आकलन है, परस्थितियां क्या कहती है, आपके अनुसार? जब तक लोगसंत्र में भारी मत्दान नहीं होगा, अर वक्ष की लोगसंत्र में भागी धारी नहीं होगी, तो समस्याओं के सुल्जाने में दिकतें आएंगी, और राजलेशाओं को पोसने से लाग नहीं होगा, दूसरी बात, जो अभी कही, योगी जी की पूरा विश्वास है कि विश्वाथ जीतेगा और विपक्षी धल सही नहीं मजबूति से चुनाओं लड़ रहे हैं और हमें जीत की अपनी कुरी संभावना है ठीक है लेकिन इसे लेकर आप खुद इस बात को मान रहे हैं कि जो वोटिंग परसेंटेज है वो फॉर्ट चेंज तो नहीं है अभी देखिए इसको लेकर करके हम बहुत इस पर शुरूप से हम मत्दाताओं से अपीर जरूर करेंगे कि सौपर सिससत मत्दान की ओर बढ़ें लेकिन इसमें फूलपूर है या गोरखपूर हो गोरखपूर से तो आप लोग कोई उमीद नहीं कर सकते ना क्योंकि फूलपूर भले ही बीजेपी की ट्रेडिशनल शीट नहीं रही हो गोरखपूर में तो हमें नहीं लगता कि कहीं कॉंग्रेस या सपा अपने आपको फा इसी गोरखपुर ने उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री टी एन सिंग को इसी रांटेशन धिवेजी के हाथों हरवाया था जब कि महंत जिख्विजे नाथ जी पूरी लगे हुए थे महंत अवैद नाथ लगे पूरे मंदिर के प्रतिश्चा लगी हुए थी तब जागर के जी लाखे पिवेजी कॉँए को इसी गोरखपुर ने जिताया था लोग संसर में कुछ भी संभव है लोग शाही को आप कुछ मत कहिए लोग संसर अपने मद्दाताओं से मसबूत होता है नेकां से मसबूत नहीं होता है तो क्या कहींगे गोरकपुर फूर्पुर की मत्दाताओं से क्या कहींगे आप? क्योंकि सरकार के लिए तो मतलब उनकी नजरों में सरकार का काम सैटिस्ट्वाक्ट्री है या विपक्ष कुछ गिनाएगा? क्या मुद्दे बहुत इस पस्च रूप से विपक्ष सरकार की नातामिया गिना चुका है आज की जिट में मतदान का पर्व है इस मतदान के पर्व में बढ़ चड़के हिस्सा ले सौब पृतिशत अपनी भागेदारी सुनिक्षित करें और कुछित पृत्याश्य को जिता ह इता मेरा मानना है में जब कोई पार्टी जीती रहती है और कॉंफिडेंट होता है ना नमबर वन या नमबर टू पर भी तो दाहर के बोलते हैं जी हमी जीते हैंगे हमी सरकार वो फिर ऐसी अपील नहीं करते हैं कि आप मतलब लोकतंत रहे हैं यह है वो जो सुरेंदर राजपुत जी बोल र हुँ मैंने बोला भी कि प्रतिस्था का सवाल यह इंडिविजूल प्रतिस्था का सवाल है योगी जी के लिए उनकी अपनी प्रतिस्था का सवाल है और मौर्या जी के लिए अपनी प्रतिस्था का सवाल है बीजेपी नेशनल पार्टी के लिए ठीक है प्रतिस्था का सव है कि बड़ी जंग जीतने के लिए आपको छोटी जंगे हारनी पड़ती है या लंबी कूद लेने के लिए आपको दो कदम पीछा चलना पड़ता है तो यह बीजेपी की जी यह दो हजार उन्निस का और लगां अगर बीजेपी जाती है तो भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बहुत शुक्रिया एक मिश्रा जी हम से जोडने के लिए अपना कीमदी समय में देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो अब सवाल यह है कि यह आज शाम पांच ब होजेंगे हमारा आकलन इस्थती राजनितिक सलाकार और जो भी विशलेशक हैं वो इस पर क्या कहेंगे हिंदी खबर पर यह आपको ब्रीठम देते रहेंगे फिलहाल वक्तिक ब्रीक का है नमस्कार